साथियों, आज दुनिया की आबादी तेजी से बुजुर्ग हो रही हैं और भारत युवा शक्ती से ससक्त है एक्सपर्ट बताते हैं कि आने वाले 25-30 वर्षों तक वर्किंग एज पपुलेशन के मामले में भारत सबसे अग्रणी रहने वाला है इसलिए भारत के युवाओं पर पूरी दुनिया की नजर है युवा शक्ती एजन्ट अब चेंज भी है और बेनिफिशरीज अब चेंज भी है आज जो युवा साथी कॉलेज और युनिवर्सिटीज में है उनके केरियर को भी यही 25 साल तै करने वाले हैं यही युवा नए परिवार बनाने वाले हैं नया समाज बनाने वाले हैं इसलिए यह तै करना कि विक्सीद भारत कैसा हो यह हक भी सबसे अधिक हमारी युवा शक्ति को ही है इसी भाव के साथ सरकार देश के हर युवा को विक्सीद भारत के एक्शन प्लान से जोड़ना चाहती है देश के युवाओं के आवाज को विक्सीद भारत के निर्मान की नीती रननीती में ढालना चाहती है युवाओं के साथ आप सबसे ज़्यादा संपर्ग में रहते हैं इसलिए इसमें आप सभी साथ्यों का योगदान बहुत महत्वपून होने वाला है साथ क्यों हमें प्रगति के जीस रोड में पर चलना है वो सिर्प सरकार ताई नहीं करेगी उसे देश ताई करेगा देश के हर नागरी का इंपूर्ट उसमें होगा सक्रिय भागिदारी इसमें होगी सबका प्रयास याने जन भागिदारी एक ऐसा मंत्र है जिससे बड़े से बड़े संकल्प सिद्ध होते हैं स्वच्च भारत अभ्यान हो डिजिटल इंडिया अभ्यान हो कोरोना से मुकाबला हो लोकल फॉर वोकल फॉर लोकल होने की बात हो हम सभी ने सबका प्रयास की ताकत देखी हैं सबका प्रयास से ही विख्षित भारत का निर्मान होना है आप सभी विद्वजन स्वयम भी देश के विकास के विजन को शेप करने वाले लोग हैं युवा शक्ति को चैनलाइज करने वाले लोग हैं इसलिए आप से अपेक्षाएं कहीं अधीक हैं यह देश का भविश्य लिखिने का एक महा अभियान है आपका हर्च जाव विक्सीद भारत की इमारत की भव्यता को और निखारेगा झाले लोग हैं